दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि what is paraphrasing and why it's required and by how we can do paraphrasing. तो ये तीनों चीज़ मैं इस वीडियो में वन बाय वन डिस्कस करूंगा। तो सबसे पहले क्वेश्चन उठता है कि आखिरकार Paraphrasing होता क्या है। तो दोस्तों, paraphrasing means to formulate someone else idea in own words. कहने का मतलब है किसी और के आइडिया को अपने वर्ड में रिप्रेजेंट करना, that kill, that is called paraphrase. जैसे किसी भी सोर्स को या किसी भी टेक्स्ट या पैराग्राफ को अपने वर्ड में लिखना without changing its original meaning, that is called paraphrasing. कहने का मतलब है कि मान लीजिए कोई सेंटेंस है या पैराग्राफ है, उसका एक पर्टिकुलर मीनिंग होगा, उस मीनिंग को अपने लैंग्वेज में लिखना, अपने वर्ड्स में लिखना, that is called paraphrasing. जैसे मैं एक सिंपल सा एग्जांपल लेता हूँ। मान लीजिए एक क्वेश्चन है, who is Lord Ram. Okay, इसका मीनिंग है कि राम कौन है। ओके, तो इसको हम ट्विस्ट करके या इसको पैराफ्रेज करके अलग-अलग सेंटेंस में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे tell something about Lord Ram, define Lord Ram, explain something about Lord Ram. तो बेसिकली आप देख सकते हैं कि पहला हमारा सेंटेंस था कि राम कौन है या भगवान राम कौन है, उसको हम तीन तरीके से और तरीके से पूछ सकते हैं और सबका आंसर एक ही होने जा रहा है। Means this is called paraphrasing. अब दोस्तों बात करते हैं कि बेसिकली क्या होता है कि आपने कोटेशन का नाम सुना होगा, आपने बहुत जगह अप्लाई भी किया होगा, यूज भी किया होगा। तो इसमें क्या होता है कि आप कोटेशन को एक अल्टरनेटिव कह सकते हैं Paraphrasing का। इसमें क्या होता है कि ओरिजिनल टेक्स्ट को हमने कॉपी किया, उसको कोटेशन मार्क्स में रिप्रेजेंट कर दिया, ये भी एक Paraphrasing का एग्जाम्पल है। बट लेकिन जैसे ही हम एकेडमिक राइटिंग की बात करते हैं तो ये कोटेशन या कोटिंग हमें अवॉइड करना चाहिए इन केस ऑफ Paraphrasing. इसका सबसे आसान तरीका है कि just write that particular paragraph या sentence in own words without changing its meaning, that is called paraphrasing. ये एक स्टैंडर्ड प्रैक्टिस होता है कि अपने वर्ड में लिखना उस पर्टिकुलर पैराग्राफ या सेंटेंस को विदाउट यूजिंग कोटेशन, क्योंकि कोटेशन तो बहुत ईजी वर्क हो गया, आप कह सकते हैं कि भाई वर्ड को कॉपी किया, सोर्स को कोटेशन पर रिप्रेजेंट कर दिया, हो गया। बट इसको एकेडमिक राइटिंग में अवॉइड करना चाहिए। और इसका एक जो इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है वो ये है कि जब भी आप किसी भी सोर्स का या किसी सेंटेंस को Paraphrasing करने जा रहे हैं तो हमें साइट ज़रूर मेंशन करना चाहिए, साइट ऑफ सोर्स ज़रूर मेंशन करना चाहिए। साइट ऑफ सोर्स के means C I T, cite of source means कि जो भी आर्टिकल है या जो भी बिग बुक है, जहाँ से भी उस सोर्स को लिया गया या आप ले रहे हैं, ट्राई टू मेंशन। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो मे बी इसमें प्लेगरिज्म का भी केस हो सकता है। और कोशिश करना चाहिए कि जो सोर्स में वर्ड यूज किए गए हैं उनको हम एग्जैक्ट कॉपी ना करें।
क्योंकि देखिए हर वर्ड के सिनोनिम्स बहुत ज़्यादा होते हैं, तो आप कोई और सिनोनिम्स उसका यूज कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप एग्जैक्ट वर्ड यूज कर रहे हैं तो मे बी वो प्लेगरिज्म का केस हो सकता है। तो बेसिकली Paraphrasing होता है किसी भी सेंटेंस को अपने लैंग्वेज में रिप्रेजेंट करना विदाउट चेंजिंग इट्स मीनिंग। अब बात करते हैं कि भाई आ, किस तरह के हमें स्टेप फॉलो करना चाहिए कि जब भी हम कभी अगर Paraphrasing करने जा रहे हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहला है कि जो भी पैराग्राफ या सेंटेंस है उसको मल्टीपल टाइम आप रीड कीजिए, सेवरल टाइम उसको रीड कीजिए, at least five to seven times. इससे क्या होगा कि आपको एग्जैक्ट उसको मीनिंग पता चल जाएगा कि भाई इस सेंटेंस या पैराग्राफ का मतलब है क्या। ओके, सेकेंड है कि just write down basic concept या इंपॉर्टेंट कंसेप्ट। जो भी पैराग्राफ में इंपॉर्टेंट कंसेप्ट यूज हो रहे हैं उसको आप कहीं लिखिए। थर्ड है कि without looking at source just try to write that passage in your words, कि जो भी पैसेज आपने रीड किया है या सेंटेंस रीड किया है तो आप अपने वर्ड्स में लिखने की कोशिश कीजिए, okay, without changing its meaning. ये तो थर्ड हो गया। अब फोर्थ की बात करते हैं कि जो भी आपने लिखा है और जो आपका सोर्स है या ओरिजिनल है, उन दोनों को आप कंपेयर कीजिए। उसके अकॉर्डिंग आपने जो लिखा है उसमें आप कुछ माइनर एडजस्टमेंट कर सकते हैं ताकि उसकी मीनिंग चेंज ना हो, उसकी जो भी कॉन्फिडेंशियलिटी है वो मेंटेन रहे। ओके, पांचवा है citing of the source. Citing of the source means जब भी आप Paraphrasing कर रहे हैं तो जो भी हमारा ओरिजिनल ऑथर है या जो भी है उसका मेंशन ज़रूर करें ताकि उसको भी कुछ क्रेडिट मिले। अदरवाइज जैसे कि मैंने पहले भी मेंशन किया था, ये प्लेगरिज्म का केस बन सकता है। दोस्तों अब बात करते हैं कि भाई इसकी ज़रूरत क्या है Paraphrasing की। देखिए इसका यूज बहुत जगह होता है। अगर आप एजुकेशन फील्ड में काम करते हैं तो कभी-कभी क्या होता है कि जैसे क्वेश्चन पेपर सेट होते हैं तो कभी-कभी हो सकता है कि अगर moderation question paper moderation board बैठता है तो आपको बोल सकता है कि प्लीज़ इस क्वेश्चन को पैराफ्रेज कीजिए, मीन्स जो भी आपने क्वेश्चन दिया है उसको तोड़िए। कभी-कभी क्या होता है कहीं के तीन तीन या चार चार सेट मंगवाए जाते हैं तो उसमें बेसिकली क्या होता है कि बहुत से लोग क्या करते हैं कि उसी क्वेश्चन को पैराफ्रेज करके दूसरे में भी डाल देते हैं। तो ये डिपेंड करता है, इसकी रिक्वायरमेंट बहुत जगह है। और पैराफ्रेज का मतलब ये भी होता है कि हाँ आप उस पर्टिकुलर चीज़ का मीनिंग समझते हैं, means you can write that source in your own words. ये तभी पॉसिबल है जब उस चीज़ को आप समझें। अगर उसकी मीनिंग आप समझ नहीं पा रहे हैं तो Paraphrasing करना बहुत टफ हो जाता है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये पूरी चीज़ें समझ में आई होगी, और ऐसे भी मैंने वीडियो में दो तीन एग्जाम्पल आपको दिखा भी रखे हैं ताकि इजीली आप अंडरस्टैंड कर सकें कि आखिर का Paraphrasing होता क्या है। So thank you for watching this, thank you.